दोस्तों and welcome back to your own channel shivansh bhasin. So दोस्तों, आज की मार्केट पे हमने देखा कि इतनी तेजी से जो सेलिंग प्रेशर हमें आते हुए देखने को मिला, क्या है कि रिवर्सल का सिग्नल है, क्या दोबारा यहाँ से मार्केट नीचे गिर सकती है? सो हमें किस तरीके से अब अपनी पोजीशंस बनानी चाहिए, क्या हमें नए ट्रेड्स लेने चाहिए, क्या हमें जो स्विंग ट्रेड्स जो हम लोग करते हैं क्या उस पर और फोकस करना चाहिए? अगर हमारे पास होल्डिंग्स हैं, अगर अभी तक हम लोगों ने होल्ड कर रखा है, क्या उनसे एग्जिट करना बेटर है या नहीं है, और किस तरीके से हमें अपने टारगेट्स के लिए वेट करना पड़ेगा कि हम लोग अभी निकल जाए। सो गाइस, सारी बातें आप लोगों को यहाँ पर बताई जाएंगी। nifty बैंक nifty का पॉइंट ऑफ व्यू मैं देने वाला हूँ, और जो आप नीचे देख रहे हैं corrective phase wave 3 wave C is started. So guys, इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ nifty के चार्ट में, क्योंकि वो इंडिकेशन दे रहा है कि स्टॉक मार्केट पे क्रैश दोबारा आ सकता है। सो गाइस, हो सकता है प्रोबेबली कि जो लो बना था वो लो भी ब्रेक हो जाए, प्रोबेबली चांसेस हैं कि शायद उस लो तक दोबारा चले जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और तभी आपको समझ में आएगा। अब हम बात करेंगे वीडियो की आखिरी में कि हमें होल्डिंग्स के साथ क्या करना चाहिए। सो सबसे पहले हम लोग nifty बैंक nifty पे चलते हैं और जाके देखते हैं कि हमारा किस तरीके से मार्केट हमें क्या बता रहा है। सो गाइस, nifty का मैंने ये आप देख सकते हैं मंथली चार्ट ओपन करके रखा हुआ है, देख पा रहे हैं आप लोग, ये मेरा मंथली चार्ट ओपन है। और गाइस, इस वीडियो पे मैं आप लोगों को जो बताने वाला हूँ, मैं उस पर्टिकुलर जो टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूँ, उस टॉपिक को कहते हैं गाइस हम Elliott wave pattern. Elliott wave pattern है और हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। बहुत से लोगों को पता होगा, थोड़े लोगों को नहीं पता होगा, जिसे कहते हैं वेव 1, वेव 2, वेव 3। उसके बाद 5 वेव कंप्लीट हो जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं करेक्टिव फेज आता है। पहले दो तरीके के फेज होते हैं इस इलियट वेव के अंदर। पहला होता है मोटिव फेज, दूसरा होता है करेक्टिव फेज। ठीक है, दो तरीके के फेज होते हैं। इसके अंदर आते हैं 1, 2, 3, 4 एंड 5। इसके अंदर आता है A, B, C। इसके इस तरीके से हम लोगों ने इसे डिनोट करा हुआ है। ठीक है, तो हम इसमें बात करेंगे कि किस तरीके से इलियट वेव बता रहा है कि यहाँ से यहाँ पर जो क्लोजिंग देखने को मिली है, यहाँ से दोबारा यहाँ तक आ सकता है या फिर इसको भी ब्रेक करके जा सकता है। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न है, इसके बारे में इलियट वेव, इसके बारे में आज हम लोग समझने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है, हल्के हल्के आपको पूरा इलियट वेव के बारे में नहीं बताऊंगा कि क्या स्पेसिफिकेशंस है, कैसे देखा जाता है, आप लोगों को मैं थोड़ा बहुत बता दूंगा। ठीक है, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं कहाँ से, हम लोग स्टार्ट करते हैं इस लेवल से। ये देखिए, इस लेवल से हम लोग स्टार्ट करेंगे और हम बात करेंगे यहाँ तक की, एग्जैक्ट यहाँ तक की पूरी बात करते हुए चलेंगे और हमें सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। अब आप देखिएगा यहाँ से हम लोगों ने स्टार्ट करा, यहाँ से इसने एक मूवमेंट दी है अराउंड, मैं मान के चलता हूँ इस लेवल से ये इसने मूवमेंट दे दी है। अब इसने ये मूवमेंट दे दी है तो यानी कि ये जो फेस हो गया, इस फेस को मैं कह देता हूँ वन वेव। मोटिव है, अभी हम मोटिव की बात कर रहे हैं, सबसे पहले मोटिव आता है उसके बाद आता है करेक्टिव। तो ये पहला वेव बन गया। अब हमें सेकंड वेव की बात करनी है। तो सेकंड वेव जो बनता है वो अराउंड कैसे बनता है, फिबोनाची का यूज करते हैं उसके लिए हम लोग। और फिबोनाची का ये जो वेव वन बना है इसका हम लोग मानते हैं कि 50% के आसपास होना चाहिए। तो मैं यहाँ से एक फिबोनाची टॉप से लेके बॉटम तक एक फिबोनाची ले लेता हूँ और मुझे अगर जूम करता हूँ तो मुझे पता चल रहा है कि हाँ यार ये 50 के आसपास ही आ रहा है, ठीक है। ये अराउंड अगर हम बात करें तो 50-60 रुपये का डिफरेंस है, यानी कि 50% के आसपास आ रहा है। सो ये हमारा एक फर्स्ट वेव हो गया, ठीक है। सो यानी कि अब ये हमारा सेकंड वेव कंफर्म कर रहा है कि ये सेकंड वेव बन सकता है। अब हमने ये सेकंड वेव भी बना दिया, ठीक है, ये हमारा सेकंड वेव हो गया। अब गाइस थर्ड वेव की बात करें तो थर्ड वेव क्या होता है, थर्ड वेव बनता है 161.8% retracement level of wave 1 to wave 2, ठीक है। अब वेव 1 टू वेव 2 कहाँ आ रहा है, अब मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये वेव 1 था, ये वेव 2 था, ठीक है, ये आप देख रहे हैं। तो मैं इसका फिबोनाची लेना चाहूंगा, मैं फिबोनाची एक्सटेंशन यूज कर देता हूँ। वेव 1 से वेव 2 तक गए, फिर दोबारा वेव 1 पे आए, तो मुझे ये पता चल रहा है कि इसका जो फिबोनाची रेशियो बन रहा है ये आ रहा है 161। अब एग्जैक्ट देख रहे हैं 161 तक गया, उसके ऊपर भी जा सकता है, प्रॉबेबली 161 तक जा सकता है, हम मान के चलना चाहें तो 234 तक भी जा सकता है, उसके बीच में रहेगा तो भी हम मान सकते हैं, ठीक है। तो ये वेव 3 था जिसका वेव 3 और हमें बता रहा है कि यहाँ तक ही चला गया, ठीक है। आप सिर्फ मंथली चार्ट में देख रहे हैं तो भी हमें पता चल रहा है, ठीक है। अब मैं अगर वेव 4 की बात करता हूँ तो वेव 4 50% रिट्रेसमेंट लेवल से नीचे नहीं होना चाहिए, मतलब 23 हो सकता है, 38 हो सकता है, 50% से नीचे नहीं होना चाहिए, यानी कि 61 नहीं होना चाहिए, 78 नहीं होना चाहिए। किसका? वेव 3 का, ठीक है। तो ये वेव 3 था इतना बड़ा। अब मैंने यहाँ पर दोबारा फिबोनाची बनाया तो एग्जैक्ट 50 आ रहा है, 50 से नीचे नहीं आ रहा, यानी कि मुझे बता रहा है कि वेव जो 4 है वो भी बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। अब वेव 5 की बात करें तो गाइज वेव 5 के 3-4 तरीके हैं बनने के, बट जो सिंपल तरीका मुझे समझ में आता है कि हम वेव 4 का जो है उसका भी हम अगर फिबोनाची ले ले 164% रिट्रेसमेंट का तो भी हमें पता चल जाएगा, ठीक है। तो मैं अगर इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल लेता हूँ, आपको यहाँ दिखाता हूँ, ठीक है, एक सेकेंड, ये थोड़ा सा मैं दोबारा करके देखता हूँ। या वेव 4 का हमें लेना था, अब मैं एक वेव 4 का जब दोबारा ले रहा हूँ तो ये क्या दिक्कत आ रही है? ओके ओके, सो प्रॉबेबली ये है वेव 3 से वेव 4 है, तभी नहीं बन रहा था। वेव 3 से वेव 4 तक हमें फिबोनाची लेना है। ये देखिए गाइस, वेव 3 से वेव 4 तक मैंने फिबोनाची ले लिया। ये देख रहे हैं 161% रिट्रेसमेंट लेवल, एग्जैक्ट 161% रिट्रेसमेंट लेवल आया है फिफ्थ वेव पे। तो यानी कि मैं अगर यहाँ पर फिफ्थ वेव भी बना देता हूँ, आप देख पा रहे हैं, ये मैंने एक फिफ्थ वेव बना दी है एग्जैक्ट। तो अब हमारा जो करेक्टिव फेज था, जो मोटिव फेज था, वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब आप यहाँ देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये हो गई हमारी फर्स्ट वेव, ठीक है, ये हमारी सेकंड वेव, ये हमारी थर्ड वेव, ये हमारी फोर्थ वेव, ये हमारी फिफ्थ वेव, ठीक है। अब आप देख रहे हो जब वेव बनी है तो ये ऐसे बनी है, मतलब हायर हाइज बन रहे हैं। ये देख पा रहे हो, first wave, second wave, fifth wave तक बनती है, उसके बाद करेक्टिव वेव आती है। यानी कि पहला क्या था, मोटिव, सेकंड क्या था, करेक्टिव, ठीक है। ध्यान से सुनेगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज अब आ रही है। मोटिव हो गया कि एक लॉन्ग टर्म पे हमने देखा एक मोमेंटम आ गया। अब करेक्टिव है कि यानी कि अब एक करेक्शन आएगा। करेक्टिव मतलब करेक्शन, मतलब गिरावट आ सकती है। तो भाई फिफ्थ वेव के बाद हमने गिरावट देख ली, ये गिरावट एक आ गई है। ये फोर्थ वेव जो होता है ना, इससे नीचे नहीं आती है गिरावट, जो ए बनता है। अब हमने इसमें 1 से लेके 5 तक की बात कर ली, अब हमें करेक्टिव में बात करनी है ए, बी और सी की, ठीक है। तो हम उसके बारे में बात करेंगे। अब ये पूरी गिरावट आ गई, उसके बाद इसने बना दिया एक ए। यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ कि हमें समझने में आसानी हो। इसने एक ए पैटर्न दिखा दिया कि इसमें एक गिरावट आ गई अच्छी खासी। मैं इसे रेड ले लेता हूँ तो हमें और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब आपको मैं यहाँ जूम करके दिखाता हूँ। ये एक करेक्शन की ए वेव आ गई। तीन वेव हमें कंप्लीट करनी होती है। पहली वेव कंप्लीट हो गई, दूसरी वेव क्या है, दूसरी वेव होती है वेव बी। अब वेव बी कैसे पता चले कि वेव बी कहां तक जा सकता है? वेव बी जा सकता है या फिर 50% रिट्रेसमेंट लेवल तक। ये जो पूरी गिरावट देख रहे हो ना, ये पूरी गिरावट का 50% कवर कर सकता है या 61.8% तक कवर कर सकता है, ठीक है। तो अब मैं इसका फिबोनाची लेता हूँ, ठीक है, तभी तो हमें पता चलेगा कितना परसेंट कवर करा है, 50% या 61.8%। तो टॉप लिया और मैंने बॉटम लिया।
अब जब टॉप और मैंने बॉटम लिया तो आपको क्या देखने को मिल रहा है, आज जो nifty ने हाई मारा है, आज का जो nifty का हाई है वो आप देख रहे हो, एग्जैक्ट उसे टेस्ट करा 10,540 को, और उसके बाद हमने एक यहाँ से एक दोबारा एक डाउनफॉल आते हुए देख ली। ये देख रहे हो, ये जो विक का हाई है एग्जैक्ट आ रहा है 6.618, पर अगर मैं इसको परसेंटेज में लूंगा तो आएगा 61.8% यहाँ पर आया और एग्जैक्ट यहाँ पर इसने वेव बी बना दी है। आप देख पा रहे हैं ये इसने वेव बी बना चुका है। अब हमारे लिए काम आता है वेव सी का। अब गाइस यहाँ पर आप देख रहे हो क्या हुआ, ये नीचे से गिरावट आई, ऊपर गया, रिकवरी करी 61% तक। उसके बाद हम एक दोबारा वेव सी देखेंगे। अब गाइस वेव सी जो बनता है वो जनरली बनता है या फिर अपने दोबारा वेव ए के बॉटम तक जाता है, या फिर अगर मैं बात करूं तो 121 से लेकर 127% तक रिट्रेसमेंट लेवल तक वो चले जाता है। तो वो कैसे आता है मैं आपको दिखाता हूँ। वेव ये देख पा रहे हैं, एक सेकेंड मैं इसको हटा देता हूँ क्लेरिफाई करने के लिए, ठीक है। अब आप देख सकते हैं एक वेव ये बन गई, ए वेव, ये बी वेव। अब सी वेव की बात करनी है। बी वेव कंप्लीट हो चुकी है 61% पे, जो मैंने आपको दिखा दिया। अब सी वेव दोबारा एक गिरावट होती है, तो गिरावट होने के लिए या तो फिर ये इस लेवल तक जाएगी या फिर ये 121% रिट्रेसमेंट लेवल तक जाएगी, जो कि 6167 है, ठीक है। तो जनरली मंथली चार्ट पे हमने जनरली बहुत कम स्टॉक्स है जिनके वेव सी को इस लेवल तक जाते हुए देखा है। प्रॉबेबली वो क्या होता है कि वो इस लेवल से रिटर्न मार जाता है या फिर अपने इस लेवल से रिटर्न मार जाता है, पर वेव सी का पैटर्न यहाँ तक जनरली आता है जो कि वेव ए का बॉटम होता है। सो अगर अब मैं मान के चलूँ, मैं चांसेस लेना चाहता हूँ, कोई बात नहीं, मैं यहाँ तक के लिए भी वेट नहीं करना चाहता। मैं अगर मानता हूँ कि चलो सबसे पहला गिरावट जो ये कर सकता है वो यहाँ तक कर सकता है, ठीक है, सबसे पहली गिरावट यहाँ तक कर सकता है। अगर ये यहाँ तक भी आता है तो ये लेवल 9900 का लेवल है, जो कि अभी भी 400 पॉइंट्स प्लस डाउन है नीचे अपने करंट लेवल से। अगर मैं इस लेवल की बात करता हूँ जो कि अगर मैं मान के चलूँ तो आ रहा है वो 1000 पॉइंट्स नीचे, ठीक है। तो ये तो कुछ ज्यादा ही नीचे हो गया, मैं तो यहाँ तक के लिए भी नहीं मान रहा, मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ तक भी अगर आ जाए मिनिमम टू मिनिमम तो भी हम मान के चल सकते हैं कि ये यहाँ तक आता है तो भी 400 पॉइंट्स हमें मिल सकते हैं। सो गाइस अगर 400 पॉइंट्स की डिप लेता है तो हमें अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल 200 रुपए का स्टॉक आपने स्विंग ट्रेड के लिए सेलेक्ट करा, 250 का टारगेट आपने लेकर चला, ठीक है, ये ट्रेड कर रहा है, अगर आपने पोजीशन बना रखी है 230 पे। So guys exit this position, समझ रहे हैं आप बात को? अब मार्केट में जब हमें सेलिंग दिख रही है तो हमें मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से चलना पड़ेगा। जो ट्रेंड हमें मार्केट अगर करेक्टिव फेज में लेकर जाती है तो हमें मार्केट के हिसाब से चलना है। अब मैं अपनी पोजीशन को 250 के लिए ही होल्ड करके बैठूं तो मैं क्यों बैठूं? मैं अगर मुझे पता है कि 250 जाएगा, अगर आप लोग मुझे एक्सपर्ट समझते हैं तो भी मैं इसमें पोजीशन अपनी होल्ड करके नहीं बैठूंगा, मैं 230 पे ही अपनी पोजीशन को एग्जिट करना शुरू कर दूंगा। आप लोग खुद देख रहे होंगे कि क्या हो रहा था। आप लोग अगर FII और DII का डाटा देख रहे हैं तो क्या देख रहे थे कि जब इस लेवल पे nifty था, यहाँ पर हम देख रहे थे इस लेवल पे टॉप पे nifty था, क्या हो रहा था? FIIs की बाइंग हो रही थी, DIIs जो थे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स वो सेलिंग कर रहे थे। आप जाके देख सकते हैं, न्यूज चैनल वाले भी यही कह रहे थे। सेम इस लेवल से जब से इसने 10,000 का लेवल, 10,300 के लेवल को क्रॉस करा है, 10,300 के लेवल को क्रॉस करा है, तब से क्या हो रहा है, DII selling में सेलिंग करे जा रहे हैं, ठीक है, और FIIs buying करे जा रहे हैं। और FIIs buying इतनी नहीं कर रहे हैं, वो हेजिंग कर रहे हैं। इतनी बात आप लोग समझ रहे हैं। तो यहाँ पर अब दोबारा सेलिंग कर रहे हैं उन्होंने, मतलब अपनी जब भी nifty 50-50 पॉइंट ऊपर जा रहा है, DII अपना माल जो उन्होंने खरीद रखा है इन लेवल्स पे, वहां से ये लोग एग्जिट बना रहे हैं। तो भाई जो बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कर रहे हैं, अगर हम उसके हिसाब से भी चलते हैं तो भी हमें ध्यान रखना है। सो मैं कहूँगा अगर आपको कोई स्विंग ट्रेड फायदा दे रहा है, निकलो, पैसा सेव करना सीखो। पैसा कमाने से इंपॉर्टेंट है अपनी कैपिटल को सेव करना सीखो। आपने कोई बात नहीं, आपने आज ट्रेड नहीं लिया, आपने कल ट्रेड नहीं लिया, आपने 3 दिन ट्रेड नहीं लिया, तो गाइस आपकी जो कैपिटल है वो सेफ पड़ी हुई है। बट अगर आप ट्रेंड के हिसाब से नहीं चल रहे हो, आप बोल रहे हो कि यार मुझे तो ट्रेड लेना ही लेना है पूरे दिन में, मैं एक ट्रेड लूंगा, 2 ट्रेड लूंगा, मैं लूंगा ही लूंगा, आपको पता नहीं है ट्रेड लेना है। मार्केट आज आपने देखा, मार्केट मैंने अपने क्लाइंट्स को भी बोला कि आज मुझे मार्केट थोड़ी ठीक नहीं लग रही है, कुछ हैवी वॉल्यूम यहाँ पर आ सकते हैं, और वहां पर हमने अपने क्लाइंट्स को पुट कॉल ऑप्शन सेलिंग के लिए दे दिया था, तो उन्हें थोड़ा बहुत फायदा हो गया था। बट मैंने तब भी उन्हें वेट नहीं करवाया कि मैं और लेवल्स तक नीचे उन्हें करवा सकता था, बट मैंने नहीं करवाया क्योंकि मार्केट आप देख रहे थे नीचे आए, ऊपर गई मार्केट खुलते हुए नीचे आई, फिर ऊपर गई, हाई तोड़ा, फिर नीचे आई, फिर हल्के हल्के नीचे आई, फिर 200 पॉइंट की रिकवरी कराई, फिर नीचे आई। सो इस तरीके से मार्केट चल रही थी और यहाँ पर हमें इंडिकेशन मिल गया। सो पोजीशंस को एग्जिट करो। मैं भी अपने क्लाइंट्स को आज सलाह दूंगा कि अपने पोजीशंस को एग्जिट करना अब शुरू करें, हल्के हल्के प्रॉफिट जो दे रहे हैं। मार्केट पे हमें ट्रेड लेना इंपॉर्टेंट नहीं है, मार्केट में कैपिटल सेव करना इंपॉर्टेंट है।
मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं आप लोगों की कैपिटल सेव करवाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हूँ, यानी कि कॉल्स देने से बराबर। कॉल्स मिलेंगी, हम लेंगे, डेफिनेटली लेंगे और उसमें से सेलिंग का फायदा कमाएंगे। अब गाइस आप लोगों के मन में आ रहा होगा कि यार इतनी गिरावट दिखाएगा तो यार मैं तो पुट ऑप्शन बाय करके बैठ जाता हूँ, या फिर मैं ऊपर की कॉल ऑप्शन को सेल करके बैठ जाता हूँ अगले महीने की। करिए, बट मई का जो एंड है, जो जुलाई का जो एंड है, जुलाई एंड की सीरीज का कोई भी ऑप्शन लेकर मत बैठिए, ठीक है। आप लोगों को जो वीकली ऑप्शंस दिखते हैं, वीकली ऑप्शंस में ट्रेड करिए और वहां पर अपनी स्ट्रैटेजी को बनाइए। क्या बना सकते हैं, 10,300 है आज का हाई, देख लीजिए। मैं क्या कर सकता हूं, अगर जैसे अगली जुलाई की एक्सपायरी कब हो सकती है, अगली जुलाई की अगर मैं एक्सपायरी फॉर एग्जांपल मान लेता हूं 7 जुलाई को एक्सपायरी है, ठीक है। मैं क्या करूंगा, मैं 10,600 का जो कॉल ऑप्शन है उसे सेल कर दूंगा, ठीक है। और जो 9,900 का जो पुट ऑप्शन है मैं उसे बाय कर लूंगा, ठीक है। 9,900 ले लूं मैं, 9,800 भी ले सकता हूं, ठीक है। 9,900 मेरे लिए प्रेफरेबल है, ठीक है। 10,700 का ये होगा, सॉरी 10,700 का कॉल ऑप्शन एंड 9,900 का पुट ऑप्शन, मैं ये दोनों सेल करके चले जाऊंगा, ठीक है। अब मुझे लगता है कि मार्केट ना 10,700 को तोड़ेगी उस हफ्ते, ना ये 9,900 को तोड़ेगी, इसी रेंज के अंदर काम करेगी। स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आ गई है, थोड़ा सा रेंज के अंदर काम करेगी, उसके बाद एक गिरावट आएगी। तो ये जो रेंज के अंदर काम करेगी ना, इस पूरी रेंज में मैं फायदा उठा सकता हूँ। ये जो पूरी रेंज के अंदर काम करेगी ना, इसमें मुझे फायदा मिल जाएगा वीकली एक्सपायरी के अंदर। फिर हम नेक्स्ट वीक की एक स्ट्रैटेजी बना के चलेंगे, ठीक है। तो ध्यान से काम करिएगा, अपनी पोजीशंस को सेव करके रखिए, कैपिटल को सेव करके रखिए, ज्यादा मल्टीपल ट्रेड्स में मत ध्यान दीजिएगा। आप दिन में 2 ट्रेड लीजिए, पर लीजिए कि क्वांटिटी कम करिए, टारगेट कम रखिए, स्टॉप लॉस कम रखिए, तभी ट्रेड करिए। डेली चार्ट ओपन कर रहा हूं, ये चीज मुझे क्या बता रही है, ये दो कैंडल्स मुझे बता रही है एक बियरिश इनगल्फिंग पैटर्न बना है, बियरिश इनगल्फिंग पैटर्न मुझे देखने को मिला है यहाँ पे। यानी कि ये कैंडल थी, एक रेड कैंडल ने पूरी बॉडी, इस पूरी कैंडल को कवर कर लिया और यहाँ पर क्लोजिंग दे दिया। अब प्रोबेबली अगर कल एक गैप डाउन देखने को मिलता है इस पर्टिकुलर लेवल से गैप डाउन, चाहे 50 रुपए का भी गैप डाउन हो, चाहे 30 रुपए का भी हो, तो ये कंफर्मेशन कर देगा पैटर्न। क्यों? एक कैंडल ग्रीन कलर की, एक रेड कैंडल ने कवर कर लिया, एक गैप डाउन आ गया, कंफर्मेशन मिल गई। अब ये दोबारा ऊपर जाएगा, अब हायर लेवल्स में हमें सेलिंग करनी है, ठीक है। अगर मैं इसके सपोर्ट की बात करता हूँ, इसका सपोर्ट कहाँ बैठता है, अगर हमें डेली चार्ट में भी तो देखना है, मंथली चार्ट पे के हिसाब से ट्रेड नहीं कर सकते ना, ठीक है। सो अगर मैं इसका डेली चार्ट भी देखता हूँ, तो मेरे को सपोर्ट दिख रहा है ये लेवल पे। मैं इस बड़ी कैंडल को नहीं मान के चलूंगा क्योंकि हमने नीचे से एक बाइंग देखी थी, ये एक महीने में दो या एक बारी कैंडल बनती है। सो आप देख सकते हो प्रोबेबली मुझे लग रहा है कि वो 10,100 या 10,000 तक आराम से आ सकता है, ठीक है। तो हायर लेवल्स पे अब हमें इस पे अपनी सेलिंग बनानी है nifty के अंदर, ठीक है। दूसरी बात मैं और आपको बताता हूँ, प्रोबेबली गाइस मार्केट पे मैंने आपको सारी स्ट्रैटेजी बता दी, हो सकता है कि ये फॉल्स हो जाए, ये दोबारा ऊपर चले जाए, ब्रेक कर दे, होने को हो सकता है कि ये ब्रेक भी कर सकता है, हमें कोई चांसेस लेकर नहीं चलने हैं, ठीक है। तो अगर ये ब्रेक करता है, मैं जरा इसको हटा देता हूँ पूरी इन चीज़ों को जो मैंने ड्राइंग्स बना रखी है, ठीक है, मैंने सब कुछ हटा दिया। अब हमें चांसेस लेकर नहीं चलने चाहिए। अब आपको मैं यहाँ दिखाता हूँ, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा। तो मैं दोबारा बनाता हूँ। ये देख रहे हैं, ये दो रेड लाइंस आपको दिख रही होंगी, ये दो रेड लाइंस का इसने ब्रेकआउट दिया। ये देख रहे हैं, ये रेंज थी, ये गैप था, ये इस गैप को फिल नहीं करा था और यहाँ पर इसने गैप को फिल करा। और अब हमने देखा था कल के ट्रेडिंग सेशन पे इसने गैप को तोड़ दिया था, यानी कि ये जो कैंडल थी, ये कैंडल जो बनाई थी ये ब्रेकआउट कैंडल थी, ठीक है। अब जितने लोगों ने मेरी अगर ये वीडियो, मेरे जो सेशन ले रखा है, जो ट्रेनिंग सेशन ले रखा था फ्री में, तो पहले जिन लोगों ने रखा था उन लोगों को पता था और मैंने बताया था कोई कैंडल अगर ब्रेकआउट देती है तो भाई वेट करना चाहिए कि दूसरी कैंडल इसके ऊपर बंद हो रही है नहीं हो रही है, नहीं हुई इसके ऊपर। जब तक इस कैंडल के ऊपर जो ब्रेकआउट कैंडल है, जब तक इसके ऊपर कोई कैंडल ग्रीन कलर में बंद नहीं होती है तब तक हमें बाइंग के लिए नहीं सोचना है nifty पे, समझ रहे हैं। अगर इसके ऊपर ये ब्रेकआउट दिया ग्रीन कैंडल ने, अब इस अगर हमने देखा दोबारा एक रेड कैंडल बन गई है, ये रेड कैंडल है, क्लोजिंग यहाँ पर है। जब तक इसके ऊपर कोई कैंडल क्लोज नहीं करेगी ग्रीन, तब तक हम लोग बाय के बारे में नहीं सोचेंगे, हमें हायर लेवल्स पे सेलिंग ही बनानी है। अगर ये दोबारा इस रेंज के अंदर आ जाता है तो मुझे लगता है इस रेंज के अंदर ही ये प्रोबेबली ट्रेड कर सकता है। फायदा उठाइए, कोई डाउट्स आता है टेलीग्राम पे मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अभी इस वीडियो को एंड करता हूँ। कुछ समझ में आया हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। एक बार बैंक nifty आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। बैंक nifty जब मैंने ओपन करा तो बैंक nifty ने भी भाई मुझे यही बात बोली कि इसने यहाँ पर ब्रेकआउट दे दिया है, तो वो ब्रेकआउट मैं आपको दिखाता हूँ कैसे।
ये देख पा रहे हैं, ये इसने एक ब्रेकआउट दिया है। ये लेवल पे आप देख रहे थे कि कितनी ज्यादा हम लोग बाइंग देखते थे, सेलिंग देखते थे। इस लेवल पे, इस लेवल पे आया सेलिंग आ गई, इस लेवल पे आया सेलिंग आ गई, इस लेवल पे आया सेलिंग आ गई, इस लेवल पे आया सेलिंग आ गई। दोबारा इस पे आया, ब्रेकआउट दिया, इस पे बियरिश इनगल्फिंग बनाया, इसके ऊपर ब्रेकआउट देने में कोई कैंडल क्लोज नहीं हो पाई, हमारे लिए सेल है। अब प्रोबेबली अगर ये दोबारा गैप डाउन दिखाता है और इसके ऊपर नहीं क्लोज करता तब तक हमारे लिए ये सेल है। ध्यान रखिएगा, पोजीशंस ध्यान से लिए, इंट्राडे में भी आप ध्यान से ट्रेड करेगा क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल हो सकती है, स्टॉप लॉस आपके हिट हो सकते हैं। दो तरीके हैं, स्टॉप लॉस आपने छोटा लगा दिया, स्टॉप लॉस हिट करा, शेयर ऊपर चला गया, ठीक है। स्टॉप लॉस आपने बहुत ज़्यादा डीप लगाया, स्टॉप लॉस को हिट करा और भी नीचे जाते रहा। तो गाइस इसलिए कह रहा हूँ स्टॉक को सेलेक्ट करो तो बहुत कॉशियसली करो, और अगर वो स्टॉक में आप जा रहे हो तो ध्यान से, ये नहीं कि 100 रुपये का आपने स्टॉक बाय करा, 105 रुपये का टारगेट है, जब तक नहीं आएगा मैं वेट ही करूंगा। भाई 103.5 मिल रहे हैं, निकलो, कुछ तो मिल रहा है मार्केट पे। हमें ये नहीं कि स्ट्रैटेजी ही हर समय काम आती है या हमें हर समय रूल को फॉलो करना है। जिस तरीके से मार्केट चल रही है उस तरीके से हमें बनना पड़ेगा, तभी हम पैसा कमाएंगे। सो गाइस मैं वीडियो को एंड कर रहा हूँ, मुझे होप हो कि आप लोगों को समझ में आया हो। सो समझ में आया हो तो वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करो। बहुत अच्छे तरीके से समझाया है ये इलियट वेव के बारे में, अभी तक आप लोगों ने किसी ने आप लोगों को नहीं बताया होगा, सब आप लोगों को बता रहे होंगे कि economy फैक्टर है, हम देख रहे हैं कि मार्केट पे ये हो रहा है, coronavirus के केसेस आ रहे हैं, चाइना का वॉर है, उसकी वजह से मार्केट गिर रही है। गाइस economy के पॉलिटिकल फैक्टर्स जो होते हैं, जो वर्ल्ड वाइड फैक्टर्स होते हैं, वो इंपॉर्टेंट होते हैं, बट जो चार्ट बता रहा है उस पर भी हमें ध्यान देना है, ठीक है। ध्यान दीजिए तभी ट्रेड कर पाएंगे। मार्केट पे भरोसा रखिए, टेक्निकल चार्ट्स पे भरोसा रखिए, आप डेफिनेटली फायदे में निकलेंगे। मैं shivansh bhasin मिलता हूं आपसे अगली वीडियो पे, साइनिंग ऑफ।